अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ डबल layered chocolate barfi की रेसिपी और इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से ये बन के तैयार हो जाता है और बच्चों से लेके बड़ों का सभी ये बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होता है और इन त्योहारों के सीज़न में तो इसे बनाना बनता है। तो चलिए इस रेसिपी को देख लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। इस कढ़ाई में ही हम Barfi का मिक्स तैयार करने वाले हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून घी, साथ ही में डाल देंगे तीन चौथाई कटोरी या तीन चौथाई कप दूध। ये रूम टेम्परेचर पे मैंने दूध लिया है, ना ही ठंडा लिया है और ना ही गर्म लिया है। अब उसी सेम कटोरी से माप के इसके अंदर डाल देंगे दो कप या दो कटोरी मिल्क पाउडर। अब उसी सेम कटोरी से माप के इसके अंदर हम आधा कटोरी पाउडर शक्कर या पिसी हुई शक्कर डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से एक विस्क की मदद से मिला लेंगे, जिससे कि इसके अंदर के जो सारे लम्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छी तरह से मिल जाएंगे और इसका बिल्कुल भी स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। तो हमने इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिला लिया है और इसका बहुत ही अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बन गया है। इसके अंदर के सारे लम्स ख़त्म हो गए हैं। और यहाँ पर हमने एक स्क्वायर शेप के केक टिन को बटर पेपर से अलाइन कर लिया है और इसे घी से ग्रीस कर लिया है। जैसे ही हमारा Barfi का मिक्स तैयार होगा हम इसके अंदर इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। आप चाहें तो किसी डिब्बे या प्लेट में भी Barfi के मिक्स को सेट कर सकते हैं। अब ये जो पेस्ट हमने तैयार किया है इसे लो फ्लेम पे हमें लगातार चलाते हुए इसकी मावे जैसी कंसिस्टेंसी आने तक इसे पकाना है। और कुछ देर बाद ये गाढ़ा हो चुका है, लेकिन अभी भी इसकी मावे जैसी कंसिस्टेंसी नहीं आई है, तो इसे हमें थोड़ी देर और पकाना है। और कुछ देर हमने इसे और पकाया और अब आप देख सकते हैं इसे बहुत ही अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया है, इसकी मावे जैसी कंसिस्टेंसी आ गई है। तो अब हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और अब इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं केक टिन के अंदर। इसमें से हम सिर्फ आधा हिस्सा केक टिन में ट्रांसफ़र करेंगे, क्योंकि बाकी का जो आधा हिस्सा है उससे हम chocolate वाला पार्ट तैयार करेंगे। अब ये जो बाकी का आधा हिस्सा है उसके अंदर हम दो टेबलस्पून कोको पाउडर डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए मिला लेंगे। लेकिन कोको पाउडर डालने के बाद ये जो मिक्सचर है वो काफ़ी ड्राई हो गया है, तो इसके अंदर हम दो टेबलस्पून दूध डाल देंगे। और दूध डालने के बाद इसे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो हमने इस chocolate वाले मिक्स को लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए पकाया और अब ये स्मूथ और गाढ़ा हो गया है। तो अब हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और ये जो वाइट वाला पार्ट हमने पहले से निकाल के रखा था इसकी इस तरह से गोली बना के चेक कर लेंगे। अगर ये परफेक्ट गोली बन रहा है, आपके हाथों में नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब हमारा जो Barfi का डो है वो परफेक्टली तैयार हुआ है। तो हमारे दोनों पोर्शंस बन के तैयार हैं। चलिए अब हम Barfi के लेयर लगा लेते हैं। अब ये जो वाइट वाला पोर्शन जिसे हमने पहले से ही बेकिंग ट्रे के अंदर निकाल लिया था उसे हम इस तरह से घी से ग्रीस किए हुए चम्मच से थोड़ा सा लेवल अप कर लेंगे। चम्मच से लेवल अप करने के बाद इसे किसी छोटी सी प्लेट या कटोरी से इस तरह से स्मूथ कर लेंगे और इसके किनारों को भी हाथों की मदद से या किसी स्पैटुला की मदद से सीधा और लेवल अप कर लेंगे। अब इसके ऊपर हमने जो chocolate वाला पार्ट तैयार किया है उसे डाल देंगे। Chocolate वाले पार्ट को थोड़ी थोड़ी दूर पे वाइट वाले पार्ट के ऊपर डालते जाएंगे।
और अब चम्मच के ऊपर घी लगा के ब्राउन वाले पार्ट को वाइट वाले पार्ट के ऊपर पूरी तरह से फैला लेंगे। और ये जो chocolate वाला पार्ट है, इसे भी हम किसी प्लेट या कटोरी से चिकना कर लेंगे। और इसके किनारों को एक बार फिर से स्पैटुला की मदद से इस तरह से लेवल अप कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने डबल लेयर chocolate Barfi के लेयर्स लगा दी है। अब इसके ऊपर हम चांदी का वर्क लगा देंगे। इसे लगाना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे लगाएं, वरना आप इसे लगाना स्किप भी कर सकते हैं। इसके बिना भी आपकी chocolate Barfi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। वर्क लगाने के बाद हम इसे 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे, या तो आप चाहें तो इसे रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो इसे सेट होने के लिए हमने इसे 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था और अब ये बिल्कुल सेट हो चुका है। तो चलिए अब इसके पीसेस कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसे इस बेकिंग ट्रे में से निकाल लेंगे। इसे हम बटर पेपर के साथ ही निकाल लेंगे। बटर पेपर की वजह से ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और इसे हमने एक चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रख लिया है। और अभी जो किनारों पे लगे हुए बटर पेपर है उसे हम सीधा कर लेंगे ताकि जब हम इसे कट करें तो काटने में आसानी हो। और अब यहाँ पर मैं Barfi को स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे डायमंड पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो हमने Barfi को कट कर लिया है। अब चलिए इसे हम प्लेट कर लेते हैं। तो हमारी डबल लेयर chocolate Barfi बनके पूरी तरह से तैयार है और चलिए अब इसे प्लेट कर लेते हैं। तो इसे मैंने इस तरह से प्लेट कर लिया है और ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लग रही है देखने में भी और खाने में तो इससे भी ज़्यादा मज़ेदार बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो इन त्योहारों के सीज़न में आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे comments में भी ज़रूर बताएं। तो एक Barfi को मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हमारी Barfi बनी है, बिल्कुल भी मेल्ट इन माउथ ये Barfi बनी है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनी है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।